असलाम अलेकुम मेरे दोस्तों सजनों और बेलियों मैं हूँ इजहार अहमद और वैलकम करता हूँ आपको किचिन गाड़निंग चैनल पर और साथ में उमीद भी रखता हूँ कि आप सब लोग हैरिये से होंगे फिट फाट होंगे अच्छे अच्छे से काम होंगे खूब अ अंच्छे से गुजर रही होगी और आपकी गाड़निंग भी आची चर रही होगी darkness का मोसम है और बरसात के मोसम में width season काईयारी कर ली जाती है जयाखती है सीर्णिंग करặt कर ली जाती है तो मैं आप सेड़निंग करने वाला है का मैं सर्दी के सीजन के पूल Child Jeans सौर्ड कि तो उनके लिए हमको जो चीजें चाहिए वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ ये सीड्स हैं कैलन्डूला के बहुत ही खुबसूरत दिखने वाले फूल जिस तरह के रोजमेरी के फूल होते हैं मेरी गोल्ड के फ्लावर होते हैं ये पिक्चर आफ देखिए ये वाले इसके फूल हैं और ये विंटर सीजन के हैं बहुत ही खुबसूरत दिखने वाले और दिल को भाने वाले तो मैं लास्ट नाइम भी इसकी सीडलिंग की थी मतलब लास्ट इsyr गियर मैंने सीडलिंग की थी तो काफी successful रहा था मैं और दो प्लाउंट मुझसे बन पाए थे दो प्लांट की मैंने सीडलिंग की थी I think सीड से ज्याद से परिंकल की है थे लेकिन दो की जर्मियाच चे अच्छे से स्टार्ट होगी थी और ये सारे के सारे सीड मैंने अपने ही जो दो पोदे लगे थे, दो पोदों को तकरीब करीब चार से पांच फूल लगे, और चार से पांच फूल जब वो ड्राय हो गए, उनका seed port मैंसे मैंने seed individually एक एक करके save किया और ये आपके सामने है दो कोदों के seed कितने ज्यादा मैंने seed store कर लिया है और time to time मैं इसको use करता रहूंगा first बार मुझे gift आया था और ये मेरे अपने seed है first बार मुझे gift आया था वो करीब 10 के करीब seed थे लेकिन ये देख लिए पचास से भी उपर होंगे हाँ अपने घर के seed बहुत healthy seed ओके दोस्तों ये seed कुछ देखने को कुछ इस तरहां से होते हैं जिस तरहां कोई कीड़ा हम देख रहे हैं कुछ इस तरहां के लेकिन गवराईए नहीं ये कीड़ा नहीं है ये seeds ही हैं ये dry की होए बहुत अच्छे healthy seed हैं जिसको मैं अब लगाने वाला हूँ और seedling स्टार्ट करूँगा स्टार्ट करने से पहले मिडिया जो बनाना है हमने वो ही 20% मिट्टी और 80% rate आप समझे रहे हैं मिडिया लगाना आपने चाहे cutting लगानी हो चाहे आपने seedling करनी है और ये मिडिया बहुत ही जवदा समझा जाता है ये मैंने आरड़ मटी बरके रख ली है इसके अंदर इसको equal कर दी है मैंने soft है अच्छी है light weight है अब इसके ओपर हम sprinkle करेंगे हम चाहते हैं कि इसकी seedling इसी में start हो और जब transplant के काबिल हो जाएं फोदे देनमन को individually एक-एक pot में shift करते हैं अलग-अलग से तो healthy seed आप देख लीजिए कौन सा healthy आपको लगता है जिसकी health अच्छी आपको दिखे वो आप choose करें और दूसरा जो ठीक ना हो उसको आप फैंक दीजिए मैं करीब-करीब एक-एक इंच के distance पर लगाऊंगा ये circle में सबसे पहले लगाईए अगर आप seedling tray यूज़ कर रहे हैं फिर तो कोई problem नहीं है क्योंकि उसके अलग-लग से cubes बने होते हैं container चोटे-चोटे बने होते हैं तो आप उनमें लगा सकते हैं अगर गमले में आप लगा रहे हैं seedling कर रहे हैं तो एक-एक इंच का distance रखिए और सबसे पहले circle में चलिए देन उसके बाद बीच वाला जो circle आएगा उसको cover करें इसी तरह cover करते करते हैं आप सारे seedling कर सकते हैं दबाने की ज़रूद नहीं है seed को just उपर रखें और next seed लगाते चले जाएं seed किसी भी direction में पड़े वो आपको tension नहीनी की ज़रूद नहीं है क्योंकि जब इसके उपर मटी से हम cover करेंगे तो वो automatically खुद ही अपने आपको adjust कर लेगा जिस तरह उसका देल चाहेगा seedling स्टार्ट होगी कुछ मैंने इस तरह से डाल दी है और अब seeds कितने हैं मैंने counting नहीं की अभी कर लेता हूँ एक, दो, तेन, चर, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, नो, दस, यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदा, सोला सोला सीड मैंने स्पिंकल कर दी है, सोला सीड की मैंने seeds की seedling करनी है तो, अब मैं इसके ओपर दुबारा से एक layer करूँगा, बहुत ही बारीक सी layer करनी है हमने, वही जो combination हमने बनाया हुआ है, 50%, sorry, 80% sand और 20% मिटी का अलकी-अलकी सी layer कर देंगे, इसके ओपर हम ताके seeds डख जाएं और पानी देने का तरीका इस बार बिल्कुल अलग होगा, आप लोगों के साथ share करना है क्योंकि अगर हम seedling को पानी देते हैं, तो seedling को पानी देने से हमारे seeds अपनी जगा से हट भी सकते हैं पानी की थ्रोव होने के वज़ा से मटी हट सकती है seed से, तो हम नहीं चाहते हैं कि इसकी seedling खराब हो, इसलिए new method, आर्रेड़ी मैंने आपके साथ share किया हुआ है लेकिन वीडियो के अंदर मैं पहली बार आपके साथ share करूँगा, तो आप भी ऐसा ही कीज़ेगा, आपको successfully rate अच्छा मिलेगा, आप successful रहेंगे आपको दुख नहीं होगा, कोच इस तरह मैंने cover कर दिया, ज्यादा cover करने की ज़रूत नहीं है, मैंने चंद cm की layer की है, ज्यादा मैंने layer नहीं की, ज्यादा layer तब की जाती है, अगर आपने उपर से पानी देना हो, लेकिन हम उपर से पानी नहीं देंगे, हम इसको tray की नहीं सकती, चाहे एक cm की layer ही क्यों ना हो, अब यह seedling हो गई है, अब हम इसको, यह tray है मेरे पास, आपके पास कोई भी tray हो, यह bucket की थी, paint बाल्टी जो होती है, उसका डखकन था यह, तो इसके अंदर मैं डाल के, इसके अंदर पानी भर दूँगा, और जितनी भी इसकी नी ना है shade के अंदर, जहां पर दूब भी आए और जहां पर चाया भी हो, अगर दूब ना भी आए तब इसकी germination स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि अगर अगर आप इसको पानी के अंदर 2400 गंटे पानी के अंदर ही रखते हैं, तो दैन भी कोई problem नहीं होगी, क्योंकि उसकी reason हैं, वो गलें ही नहीं, मतलब खराब नहीं होगे, क्योंकि सेंड जो है, वो आपके सीड को गलें नहीं देंगी, खराब नहीं होने देगी, आखर आपने only मिटी या compost यूज की है, then आपको बहुत focus रखना पड़ेगा, carefully आपको पानी देना पड़ेगा, हर वक्त पानी पर सीड को भी पानी हलका हलका मिलता रहेगा, आप इसको इंडोर प्लेस कर दे, जहां पर जस्ट रोशनी हो, सुरज की रोशनी ना भी आए तो काम चलेगा, ओके अब थोड़ा सा हम टैक लगा देते हैं, इसको ताके हमें याद रहे, कि हमने सीड लिंग किस चीज की थी, और आप इसमें टैक जरूर लगाया करें ताके आपको याद रहे, आपके माइंड में रहे, कि आपने कौन सी सीड लिंग की है, क्योंके मिक्स अप भी समटाइम ऐसा भी होता है, कि मिक्स अप हो जाता है, अगर आपन से छे वराटीज की सीड लिंग की हो तो, कुछ इस त दोस्तों, आज पंधा तरीक है, हमने तेरा तरीक को इसकी सीड लिंग की थी, और अब इसका रिजल्ट आपके सामने है, दो सप्राउट निगलना शुरू हो गए है, सीड में से उनकी जर्मिनेशन स्टार्ट हो गई है, एक ये वाला है, चोटा सा निगर रहा है, और एक ये वाला, कितना ही जवर्दस लग रहा है, बहुत खुबसूरत दिख रहा है मुझे, खुशी भी हो रही है, कि मुझे से जर्मिनेशन स्टार्ट हो पा रही है, हाँ, हमने 17 सीड लगाए थे, और अभी 2 की सीड लिंग स्टार्ट हो गई है, बहुत जल्द उमीद करता हू कि मिनिमम मिनिमम 15 की सीड लिंग स्टार्ट होनी चाहिए, मैं ऐसा सोचता हूँ, ओके, तेरा तरीकों सीड लिंग की थी, आज 15 तरीका, दो दिन बाद का ये रिजल्ट, दो दिन भी पूरे नहीं हुए भी, दो दिन बाद का ये रिजल्ट हमें बहुत ही सिकसूल अच्छ रेट है, तो इसलिए रेट में जल्दी फंगस नहीं आता, ओके दोस्तों स्टे विद मी, ओके दोस्तों, तेरा तरीकों सीड लिंग चली थी हमारी, और आज 16 तरीक है, मतलब तीन दिन का ये रिजल्ट, और कल अबने चेक किया था, तो जस्ट दो ही सप्राउट निगले अब आपके सामने हैं, कितने सारे सप्राउट निगल रहे हैं, एक, दो, थीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस सप्राउट, दस सप्राउट निगल आये हैं, और मैं उमीद करता हूँ कि अच्छा रिजल्ट मुझे मिलेगा, कि 17 सीड लगाए थे, मैं तो उम करता हूँ कि 17 में से मिनिमम पंदरा की जर्मिनेशन सो स्टार्ट होगी ही, ओके दोस्तों स्टे विद मी देखते हैं, कब तक ये प्रॉपर सीड लिंग स्टार्ट होती है, कि दोस्तों चार दिन का ये रिजल्ट आपके सामने है, हमने सीड लिंग की थी 13 तरही को और आज सता तरही का मतलब 13 को हमने सीड लिंग की थी और आज 17 है, मतलब कि चार रोज हो गए इसको और चार रोज का ये रिजल्ट आपके सामने है, बहुत जबर्दस इसका रिजल मुझे मिर रहा है और 16 सील की germination start हो गई है और अभी एक रहता है मेरा target था 15 तक का लेकिन 15 से अब हो गया है बहुत खुश हूँ मैं और एक का इजाफा हो गया है अब जस्ट एक last रह गया है अगर 17 के 17 निकल आए तो मैं successful हो जाऊँगा सीलिंग स्टार्ट करने में ओके दोस्तों stay with me देखते हैं कब तक वो निकलता है ओके दोस्तों आज 18 तारीक है मतलब इसको 5 दिन हो गए सीलिंग को और अब पूरे का पूरे 17 सील जितने हमने से प्रिंकल किये थे सबकी germination स्टार्ट हो गई है एक नन्ना सा जो निगर रहा है चोटा सा है अभी ये 17 नमबर वाला है तो मुझे सक्सेक्सूली सभी की सिप्राटिंग स्टार्ट हो गई है और बहुत जल्द ये बड़े हो जाएंगे जब हम score transfer करेंगे आपके साथ शेयर मैं जरूर करूँगा तब तक के लिए मेरे साथ रहिएगा मैं अभी पलक जबकते लोट के आऊँगा कुछ जिनों के बाद ओके दोस्तों आज टाइम हाईगी गया इसको transplant करने का चोटे से पोदे थे चोटे से सीड थे उससे जब sprouting start हुई अब ये plantation अच्छे से plant तायार हो गए है ये transplant के काबिल है मैंने बेसिकली थोड़ी सी धेर कर दी इसको जल्दी transplant कर देना चाहिए था लेकिन टाइम ही नहीं मिल पा रहा था हमने seedling की थी 13 तरीकों अगस का महीना था और आज 23 सेप्टमबर है मतलब इसको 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 23 एक्तालिस तो 13 तरीकों हमने seedling की थी अगस का महीना था और 17 seed हमने लगाए थे और आज सेप्टमबर की आज 23 तरीक हो गई है मतलब इसको अप्रोक्सिमेटली कितने दिन मैं 41 days इसको हो गए है 41 दिन के बाद का ये result है 40 दिन के बाद ये ready हो गए है transplant करने के काफी बड़े बड़े भी हो गए है तो बुरे नहीं है हमने 17 seed लगाए थे और 17 में से germination स्टार्ट हुई 1, 2, 3 और 3 नमपर वाला देखें जरा कैसे इसकी roots भी मैंने basically थोड़ी धेर कर दी है इसको करीब दो week पहले ही मुझे transplant कर देना चाहिए था लेकिन time नहीं मिला मुझे इसलिए कुछ उगने के बाद खराब भी हो रहे है 1, 2, 3, 4 वैल अभी counting करना थोड़ा सा मुश्किल होगा जब हम इसको separate करके इस पॉर्स में लगाएंगे यह वही गलास है जो मैंने purchase किये थे मार्किट से प्लास्टिक गलास है तो यह वाला हर किसी के अंदर एक पोदा लगावा बहुत खुबसूरत दीखेगा इसके bottom पर मैं एक hole कर दूँँगा drill की मतलब से ही hole करता हूँ तो सब में hole करने के बाद मैं मिटी पर देता हूँ मिटी वही भालू मिटी पर देता हूँ 50-50 का combination है 50% rate और 50% ही आपकी मिटी तो दोनों का combination अच्छे से बना ले rate और मिटी का तो आप इसमें transparent कर सकते हैं तो stay with me मैं hole कर लेता हूँ आपको इसा शेर करता हूँ मैंने सारे glasses में मटी भर ली है अच्छी तरह से मैं ज्यादा लगाना चाहता था लेकिन मैं अब ज्यादा नहीं लगा रहा जस छे में ही मैं इसके transparent करूँगा और जो बच जाएंगे देन मैं सोचूँगा उसको मैं भी के यह जो मेरप्रास क्यारी है इसके अंदर मैं लगा दू बड़े साइज के तो अब देखते हैं क्या करते हैं लेकिन छे तो आपको transparent करते दिखाता हूँ आपने कैसे करना है तो stay with me ओख दोस्तों अब time है तेन को बाहर निकालने का बहुत soft आईके से आपने बाहर निकालना है digging tool याप यूज़ कर सकते हैं अकर यह ना हो तो कोई भी ऐसी चीज़ यूज़ कर सकते हैं जिससे आपका जो मट्टी का बहुल है वो नर्म हो जाए और बिना roots टूटे वो बाहर निकला है तो मैं डिक टूल यूज़ करूँगा इससे कम चांस होते हैं पोदा पोदे की roots टूटने के लिए कुछ इस तरह से मैं पुष करूँगा और थोड़ा सा कुछ पुल करूँगा मतलब जैक लगाऊँगा तो जैक लगाने से ये roots और साथ में कुछ पोदे भी आ जाएंगे कुछ इस तरह से ये दो plant आ गए हमारे पास पहले हम दो की अच्छे तरीके से plantation कर लेते हैं देन हम तीसरे को उखाड़ेंगे अगर इसकी roots बाहर भी निगलाती हैं तो प्रेशान होने की जरूद नहीं है क्योंकि ये अभी भी इस काबिल है कि इसको transplant कर लिया जाए मतलब ये transplant करने के काबिल है अभी तो इसकी roots को हवा नहीं लगेगी जब हम इसको transplant कर लेंगे काफी मिट्टी है ओके दो हमारे पास पोदे हो गए पहले को भी रखते हैं अच्छा अब इसको लगाने का तरीगा कुछ ये है कि कुछ इस एरिया में रखेंगे और इस टूल से हम थोड़ा सा होल कर लेंगे ये मैंने मट्टी सिर्फ भरी है इसको मैंने force नहीं किया push नहीं किया दबाया नहीं है इसलिए अगर मैं इसको दबाऊंगा ये और नेचे बैढ़ जाएगी हम उस वक्त दबाएंगे जब हम प्लांट लगा लेंगे common चीज है common sense आप यूज़ करेंगे तो आपको भी पता चल जाएगा अगर हम अभी से इसको hard कर देंगे then इसके अंदर hole करना मुश्किल हो जाएगा अगर hole हो भी जाएगा तो जब हम इसको डालेंगे उसके अदर तो मिटी से और दबाएंगे तो ये इसकी roots ओर tight हो जाएगी मिटी ओर tight हो जाएगी hard हो जाएगी तो ये ननी ननी छोटी छोटी से roots को problem होगी अपनी germinate बढ़ाने के लिए मतलब अपनी growth बढ़ाने के लिए इसलिए जब भी गमले में मिट्टी डालें जब प्लांट आप लगा लें देन उसके बाद उसको push किया करें पहले करने की जरुषट नहीं है कोच मैंने इस तरह होल कर दिया है यह देख सकते हैं अब इसके अंदर मैं प्लांट लगा दूँगा कोच शेस तरह से रूर्स टेड़ी हो यह बिलकुँ सीधी अंदर जाए इसकी आपको टैंक्शन लेने की ज़रूद नहीं है जैसे भी अंदर जा रही है उसको जाने दीजिए और यह लगाने के बाद हम सलोली सलोली मट्टी डालेंगे जो किनारों पर सर्फेस एरिया में जो मट्टी है सोफ उसको हम अराव अराव से बरेंगे ताके वो पूरी रूर्स को कवर कर लें अगर एक दम से ही हम फैंक देंगे तो वो नीचे तक दबेगी नहीं मिट्टी और रूर्स के अंदर गैब रह जाएगा मतलब एर पॉकर्स रह जाएगा अगर एर पॉकर्स रह गया तो फिर इसकी जर्मिनेशन स्टार्ट नहीं हो पाएगी मतलब इसकी shooting start नहीं हो पाएगी, rooting start नहीं हो पाएगी और वो मर जाएगा अब मैंने अपने गोर किया, मैंने इसको यहां से push नहीं किया अब मैंने लगा दिया, अब मैं अपने port को पकड़ूँगा और पट़ूँगा कुछ जमीन के उपर कुछ इस तरह से इस तरह मट्टी ज्यादा push भी नहीं होती और air pockets भी हतम हो जाते हैं आपने देखा मिट्टी का level काफी नीचे तक चला गया है यह original तरीखा यही होता है, plantation करने का इससे इसकी roots अभी भी soft है, अभी भी soft मिट्टी है तो जल्दी इसकी germination root की rooting जल्दी start हो जाएगी अब time है इसको पानी देने का, अब हम पानी डालेंगे इसके उपर, अब जितने भी air pockets रह गए हैं वो पानी देने की वज़ा से नीचे बैड़ जाएंगे मिट्टी थोड़ी सी और hard हो जाएगी, इसका मतलब आपको push करने की ज़रूत नहीं है बड़ा पोदा हो, मतलब अगर बड़ा प्लांट लगा हो है, नर्सरी से जो लेकर आएंगे आप उसकी roots मोटी मोटी हैं जैन आप उसको हलका हलका अपनी थम की मदद से push कर सकते हैं मिट्टी को hard करने के लिए ताके support मिल जाए पोदे को खड़े होने के लिए अगर हम transplant कर रहे हैं, नन्ना सा पोदा, ये seedling transplant हम कर रहे हैं, अगर हम इसको push कर देंगे तो roots आगे ही बेचारे की बहुत छोटी छोटी सी हैं, तो उससे root bounding भी हो जाएगी, मिट्टी हाड हो जाएगी एक मरतबा हम इतना पानी देंगे के पूरे का पूरा जो glass है, मतलब मिट्टी है, वो गिली हो जाएगी नीचे से drainage hole जो है, वहाँ से drain होना शुरू हो जाएगी अब जब तक ये पूरे का पूरा पानी सक करता है, तब तक हम दूसरे को पकड़ लेते हैं, और इसको भी इसी तरह लगाएंगे ये जो plant है, इसको आप बाहir रख सकते हैं, अगर आपने सारे एकदम से ही बाहिर निकाल लिए, मिटी के अंदर से, जिसतरह के ये पड़े होएं तो बाहर निकालने के बाद आप उसको पानी के अंदर रख लीजिए जिस सरह के यह है इस सरह पानी के अंदर रख लेंगे इसकी रूट जब तक नम रहेंगी इसके अंदर मौश्चर बना रहेगा और वाटर फलो काईम रहेगा अगर हम इसको बाहर निकाल देंगे तो यह 10-15 मिन्ट भी सर्वाइब नहीं कर पाएगा इसलिए आप जब भी इसको ज्यादा पौदे निगाले बाहर तो उसको आप रख सकते हैं पानी के अंदर इसको भी हम इसी तरह से डिगिंग टूल से इसका खाहल करेंगे और खाहल करने के बाद जरूरी नहीं कि जितने लenizज़ ब्लैक्ड उस आप उतना ही खाहल लंबा करें मतलब गहरा करें कर अब मैं अब इसको मैं सीदा करता हूं और ग़ास को पटकता हूं नहीं करत आपो कू मिट्टी नीचे दब गई और काफी support मिल गई और जो ground level पर पत्ते बज जाएं उसको आप निगाल दीजिए मतब तोड़ दीजिए क्लिपिंग कर दीजिए उसकी ताके मिट्टी के जब हम पानी देंगे तो पानी के साथ मिट्टी के साथ टेच ना रहे वह अगर टेच रहे जब fungus अगर आ गया तो देन आपका जो plant है वह मुझा जाएगा ओके इसको भी हम साइड पर रख देते हैं और इसका देखें आप पानी काफी अद तक इसने सक कर लिया है मैं सबकी transplanting कर लेता हूँ देन आपके साथ share करता हूँ तब तक के लिए मेरे साथ रहिए मैं अभी नीचे से drain नहीं हुआ है तो पोदे जुके हुए हों यहां stand हो फिल हाल के लिए आपको tension लेने की जरूथ नहीं है जिस तरह यह बेंड ले रहा है जिस तरह यह भी देखे नीचे गिरा हुआ है जिस तरह यह भी नीचे गिर रहा है यह basically भी starting है इसकी तो इसकी roots को अभी थ पेड़ी एरिया ज्यादा सूटे बर रहेगा उसके अंदर अभी आप रखिए जब इसकी जब अच्छे से निव लीव निकलना शुरू हो जाए इसकी शूटिंग स्टार्ट हो जाए नए ने पत्ते निकलना शुरू हो जाए देन तब तक तो सर्दी का सीजन भी स्टार्ट हो जाएगा अब ही सप्तंबर का महीना है तो सप्तंबर का महीना एंड होगा तो सर्दी आना शुरू हो जाएगी जैना आप इसको आउड़़ रख सकते हैं मतलब सनलाइट में इसकी एच्छे से फ्राफिंग भी होगी तो अब यह हमारे पास ये भी सीडलिंग अभी पड दो और ये तीन, तीन और ये चार और ये पांच और ये चे ये साथ और ये आठ आठ और ये नो दस और यारा यारा हमारे पास ये हैं 12, 13, 14, 15, 16 और 17 मतलब हमने 17 सीड लगाए थे 17 सीड लगाया थे और 17 की ही जर्मिनेशन सेक्स एक्सूल हो गई वाह जबरदस हो गया इसका मतलब मैं तो अब मास्टर बनने वाला हूँ ओके दोस्तों उमीद करता हूँ आपको स्टार्ट टू एंड का प्रसाइब बहुत अच्छे से समीज भी आ गया होगा और आप भी इस तरह करना शुरू करते हैंगे अभी भी सीड लिंग का सीजन है बेसिकली सीड लिंग का सीजन यही है जब सर्दी स्टार्ट होने वाली शुरू होती है लेकिन मैंने तो अगस्त के महीने में की थी तेरा को तेरा अगस्त को काफी गर्मी थी बारशें को सीजन भी होता है लेकिन गर्मी काफी होती है काफी हमिडियटी भी होती है अगली वीडियो हैं फिर किसी नई इंफरमेशन के साथ मिलेंगे तब तक के लिए गुड़ बाई, सी उ, हैं टाटा और अपना बहुत सा ख्याल रखेगा और गबराइए नहीं मैं इसका अभी कुछ करता हूँ मैं भी अपनी जो क्यारी है मेरे पास यह वाली पीछे कोई न कुछ कहीं न कहीं तो इसको एड़ेस्ट कर दूँगा क्यूंकर मेरे पास बहुत से क्यारी में बहुत कुछ लगाया हुआ तो कुछ शेरिंग इनकी भी हो जाए है ओके दोस्तों गुड़ बाई